आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरे YouTube channel CK Hindi Sagar में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आपके समक्ष एक नया अध्याय, नया शीर्षक छाया मत छूना प्रस्तुत है। यह अध्याय सात है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसके कवि श्री गिरिजा कुमार माथुर जी हैं। देखिए, इसमें कवि कहना क्या चाहते हैं, यह पाठ किस पर आधारित है, इस बात को समझ लेते हैं पहले। देखिए, एक कवि है, कवि कहना चाहता है कि हमारे जीवन में दुख और सुख दोनों हैं। हमारे जीवन में सुख और दुख, यानी दुख और सुख दोनों है। लेकिन यदि हम दुख के समय में हमें जो सुख मिला है, यदि हमें दुख के समय में जो हमें सुख मिला है, यदि हम उसे अपने वर्तमान के समय में याद करेंगे तो वह हमारा दुख घटेगा नहीं, बल्कि और भी बढ़ेगा। तो विद्यार्थीगण, आप लोग इस पद्य को, इस व्याख्या को पढ़ेंगे, भली भांति समझेंगे और आनंद की अनुभूति करेंगे। तो प्रारंभ किया जा रहा है। छाया मत छूना मन, होगा दुख दूना। कहने का अर्थ है कि हे मन, तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना। हे मन, तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना। तो बात को समझ लो, समझ लेंगे अर्थ के अनुसार। देखिए, छाया का अर्थ होता है भ्रम और दुविधा, दो इस, इसका दो अर्थ है, भ्रम और दुविधा। तो हम दोनों का प्रयोग करेंगे, भ्रम और दुविधा। मत छूना मतलब मत पड़ना, मतलब भ्रम और दुविधा में मत पड़ना, ठीक है। मन, मन का अर्थ सभी लोग जानते ही हैं, मन मन होता है, ठीक है। तब इसको देखेंगे, इसका व्याख्या क्या होगा। कवि कह रहा है कि हे मन, कवि कह रहा है कि हे मन, तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना। अब आगे देखेंगे, होगा दुख दुना। देखिए क्या कवि, कवि क्या कर रहा है, होगा दुख दुना यानी तुम्हारा दुख दुगना हो जाएगा, यानी तुम्हारा दुख दुगना हो जाएगा। यही देखिए भाव यही है, भाव निकालिए, व्याख्या अपने आप बनेगा। होगा दुख दुना यानी तुम्हारा दुख दुगना हो जाएगा। अब इसको व्याख्या के अनुसार बोलना है, दो पंक्तियां, सभी लोग बात को समझ लेंगे। कवि कह रहा है कि हे मन, तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना, क्योंकि इससे तुम्हारा, क्योंकि इससे तुम्हारा दुख कम नहीं होगा बल्कि और भी बढ़ जाएगा। सभी लोग बात को समझ लेंगे भली भांति। छाया मत छूना मन, होगा दुख दूना। कहने का अर्थ क्या हो गया? कवि कह रहा है कि हे मन, कवि कह रहा है कि हे मन तू भ्रम और, कवि कह रहा है कि हे मन तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना, क्योंकि इससे तुम्हारा दुख, क्योंकि इससे तुम्हारा दुख कम नहीं होगा बल्कि और भी बढ़ जाएगा। अब आगे देखेंगे, जीवन में है सुरंग सुधियाँ सुहावनी। जीवन में रंग बिरंगी और अच्छी यादें भरी हुई हैं। देखिए, जीवन में वही रहेगा, जीवन में सुरंग यानी रंग बिरंगी, जीवन में रंग बिरंगी, ठीक है, जीवन में रंग बिरंगी। सुहावनी, सु, हाँ, सुहावनी मतलब होता है अच्छी, क्या होता है? अच्छी। देखिए सुधिया मतलब फैली हुई है, अरे यादें होता है, क्या होता है? यादें। सुहावनी मतलब अच्छी, सुहावनी मतलब अच्छी, सुधिया माने यादें, तो अच्छी यादें लगा देंगे व्याख्या के अनुसार, देखेंगे क्या लगेगा, लगा देंगे भरी हुई है शायद। देखेंगे जीवन में रंग बिरंगे और अच्छी यादें भरी हुई हैं। ठीक है भैया, सभी लोग बात को समझ लिए। देखिए भरी हुई लगा देंगे व्याख्या के अनुसार, बात को सभी लोग समझ लेंगे जी। देखिए जीवन में है सुरंग सुधियाँ सुहावनी, कहने का अर्थ क्या हो गया? जीवन में रंग बिरंगी अच्छी यादें भरी हुई हैं। सुधिया का अर्थ होता है यादें, सुहावनी अच्छी, तो अच्छी यादें भरी हुई हैं। सुरंग का अर्थ होता है रंग बिरंगे, ठीक है, रंग बिरंगे, रंग बिरंगी, व्याख्या के साथ जो बोलना है वो बोलेंगे, ठीक है। जीवन में, जीवन में रंग बिरंगे और सुंदर यादें भरी हुई हैं, ठीक है। जीवन में रंग बिरंगे और सुंदर यानी अच्छी, ठीक है, चाहे अच्छी बोलिए या सुंदर बोलिए, मतलब एक है, ठीक है। जीवन में रंग बिरंगी और अच्छी यादें भरी हुई हैं। अब सभी लोग आगे देखेंगे। छवियों की चित्रगंध फैली मन भावनी, सुंदरता की चित्ररूपी गंध मन को भा गई है। सुंदरता की चित्ररूपी गंध मन को भा गई है। अब देखेंगे अर्थ।
छवियों की यानी सुंदरता की, ठीक है, चित्रगंध चित्र रूपी गंध, मन भावनी मन को भाने वाली, फैली का प्रयोग भाव के अनुसार रहेगा। व्याख्या देखेंगे। सुंदरता की चित्र रूपी गंध मन को भा गई है। सभी लोग बात को समझ लेंगे। सुंदरता की चित्र रूपी गंध मन को भा गई है। आगे देखेंगे। कुंतल के फूलों की याद बनी चांदनी। चांदनी के लंबे बाल फूलों की याद बनकर फूलों की याद दिलाती है। ठीक है, चांदनी की लंबे, चांदनी के लंबे बाल फूलों की याद दिलाती है। देखेंगे अर्थ, चांदनी चांदनी, कुंतल लंबे बाल, कुंतल का अर्थ क्या होता है? लंबे बाल, फूलों की याद बनी मतलब फूलों की याद दिलाती है। क्या? चांदनी की लंबे बाल, ठीक है, चांदनी के, चांदनी की, ठीक है, चांदनी की लंबे बाल, लंबे बाल फूलों की याद दिलाती है। सभी लोग बात को समझ लेंगे। चांदनी की लंबे बाल, चांदनी की, यहाँ की बोलेंगे, चांदनी की लंबी बाल, देखिए लंबी कम जम रहा है, ठीक है, लंबे बोलेंगे, चांदनी के लंबे बाल, या के बोलेंगे। सभी लोग बात को समझेंगे क्योंकि की अच्छा नहीं लग रहा है। तो व्याख्या बनाया जाता है, सभी लोग जानते हैं, व्याख्या को हम बनाते हैं स्वयं है, ठीक है। चांदनी के लंबे बाल फूलों की याद दिलाती है। सभी लोग बात को समझ लेंगे। चांदनी के लंबे बाल फूलों की याद, फूलों की याद दिलाती है। अब आगे देखेंगे। भूल सी एक छुअन बनता हर जीवित क्षण। कहने का अर्थ है कि जीवन का हर एक क्षण एक स्पर्श के रूप में मानो भूलता जा रहा है। जैसे हमने कल क्या खाया, कल हमने कहाँ गया, कल मैंने क्या किया, ये सब हम भूलते जा रहे हैं। तो वही चीज़ है। देखिए, जीवित हर क्षण यानी जीवन का हर एक क्षण, सभी लोग बात को समझ लेंगे। जीवित जीवन हर हर क्षण, क्षण यानी समय, हर का मतलब होता है प्रत्येक, ठीक है। तो, तो व्याख्या इसका क्या हो गया? जीवन के हर क्षण, जीवन के हर क्षण एक छुअन बनता, एक स्पर्श के रूप में, एक छुअन, छू मतलब क्या होता है? छूना यानी स्पर्श, एक स्पर्श के रूप में मानो, सी का प्रयोग करेंगे, मानो, मानो भूलता जा रहा है, भूल सी यानी भूलता जा रहा है, मानो भूलता जा रहा है।
बात को समझ लेंगे एक एक पंक्ति। भूल सी एक छुमन बनता हर जीवित क्षण, जीवन का हर क्षण एक स्पर्श के रूप में मानो भूलता जा रहा हो। अब आगे देख लेंगे। छाया मत छूना मन होगा दुख दुना। कवि कह रहा है कि हे मन, तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना, क्योंकि इससे तुम्हारा दुख कम नहीं होगा बल्कि और भी बढ़ जाएगा। अब सभी लोग पार्ट वन के व्याख्या को सभी लोग समझेंगे फिर से। छाया मत छूना मन होगा दुख दुना। कवि कह रहा है कि हे मन, तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना, क्योंकि इससे तुम्हारा दुख कम नहीं होगा बल्कि और भी बढ़ जाएगा। जीवन में रंग बिरंगी, जीवन में रंग बिरंगी अच्छी यादें भरी हुई हैं। सुंदरता की चित्र भी गंध मन को भा रही हैं। देखिए यहाँ पे एक लाइन छूट गया था, देख पा रहे हैं सभी लोग जी, एक लाइन छूट गया था, सभी लोग बात को समझ लेंगे। अभी अभी ध्यान आया। देखिए, तारों से भरी हुई रात्रि अब बीत गई है, तारों से भरी हुई रात्रि अब बीत गई है, केवल तन रूपी सुगंध ही शेष बचा है, केवल तन रूपी सुगंध ही बचा हुआ है। सभी लोग बात को समझ लेंगे। देखिए यहाँ पे एक पंक्ति छूट गया था। देखिए, बीत गई यामिनी, यामिनी का मतलब होता है तारों से भरी हुई रात्रि। तो व्याख्या में कैसे बोलेंगे? तारों से भरी हुई रात्रि अब बीत गई है। ठीक है, तारों से भरी हुई रात्रि, यामिनी का अर्थ होता है तारों से भरी हुई रात्रि, तारों से भरी हुई रात्रि अब बीत गई है। केवल, यहाँ लगा देंगे केवल, केवल तन रूपी सुगंध ही बचा हुआ है, शेष रही मतलब बचा हुआ है। तन सुगंध यानी तन रूपी सुगंध लगा देंगे यहाँ पे केवल, केवल तन रूपी सुगंध ही बचा हुआ है। सभी लोग बात को समझ लेंगे। सुंदरता की चित्र गंध मन को भा रही है, तारों से भरी हुई रात्रि अब बीत गई है, केवल तन रूपी सुगंध ही बचा हुआ है। चांदनी के लंबे बाल फूलों की याद दिलाती हैं, चांदनी के लंबे बाल फूलों की याद दिलाती हैं। जीवन का हर क्षण एक स्पर्श के रूप में मानो भूलता जा रहा हो। कवि कह रहा है कि हे मन तू मन और भ्रम में, कवि कह रहा है कि हे मन तू भ्रम और दुविधा में मत पड़ना, क्योंकि इससे तुम्हारा दुख कम नहीं होगा बल्कि और भी बढ़ जाएगा। सभी लोग बात को समझ लेंगे। देखिए यहाँ पे एक पंक्तियाँ छूट गया था, ठीक है, तो सभी लोग बात को समझ लेंगे। इसका अर्थ क्या था? तारों से भरी हुई रात्रि अब बीत गई है, केवल तन रूपी सुगंध ही बचा हुआ है। सभी लोग इस बात को ध्यान देंगे। तो विद्यार्थीगण, आप लोगों ने पार्ट वन को भली भांति पढ़ा, समझा। हमें उम्मीद है कि आपको समय आया होगा। जल्द मिलते हैं पार्ट टू के पार्ट टू को लेकर। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।